नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube Channel Yatri Suvidha® में। आज के इस video में जानेंगे Tatkal waiting list ticket confirmation chances के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि इंडियन रेलवे में अलग-अलग तरह के कोटा होते हैं, इसी तरह इसमें एक कोटा होता है तत्काल। फ्रेंड्स, तत्काल टिकट जनरली वो पैसेंजर्स बुक करते हैं जो कि इमरजेंसी में ट्रैवल करते हैं या फिर जिनका अचानक से ट्रैवलिंग का प्लान बनता है। अब जैसा कि दोस्तों, तत्काल टिकट को यात्रा के एक दिन पहले बुक किया जाता है। फ्रेंड्स, जब ट्रेन में तत्काल टिकट्स अवेलेबल होते हैं, ऐसे में पैसेंजर्स तत्काल टिकट्स बुक कर सकते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि ट्रेन में तत्काल टिकट्स अवेलेबल नहीं होते हैं। ऐसे में रेलवे Tatkal waiting list tickets issue करता है, जिसे टी क्यू डब्ल्यू एल भी कहा जाता है। अब फ्रेंड्स, जब पैसेंजर्स टी क्यू डब्ल्यू एल या Tatkal quota waiting list ticket book करते हैं या फिर उससे पहले बुक करने वाले होते हैं, तो उनके मन में एक डाउट होता है कि Tatkal waiting list ticket confirm होगा या नहीं। फ्रेंड्स देखिए, जैसा कि तत्काल टिकट्स जनरली वो पैसेंजर्स बुक करते हैं जो कि इमरजेंसी में ट्रैवल करना चाहते हैं या फिर जिनका अचानक से ट्रैवलिंग का प्लान बनता है। ऐसे में वो पैसेंजर्स अपना टिकट कैंसिल नहीं करते हैं, इसलिए Tatkal quota waiting list ticket जल्दी कंफर्म नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, इसका यही रीज़न है जो कि तत्काल waiting list ticket जल्दी कंफर्म नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें सिंपली, तो Tatkal waiting list ticket confirmation chances बहुत ही कम होते हैं, या यूँ कहें कि जो टी क्यू डब्ल्यू एल टिकट होता है उसके कंफर्मेशन chances बहुत ही कम होते हैं। तो फ्रेंड्स, इस video हमने जाना टी क्यू डब्ल्यू एल या Tatkal quota waiting list ticket confirmation chances के बारे में। इसकी अधिक जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को भी चेक कर सकते हैं। प्लीज़ इस video को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। मिलेंगे नेक्स्ट video में एक नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।